कतर, कुवैत, सऊदी अरब, हर जगह से हमें जो है वो कॉलें आ रही हैं, यूएई से कॉलें आई हैं, अमेरिका ने हमसे सिंपैथी का इजहार किया है। वो तो समझ रहे हैं कि हम तो जो है ना प्राइम मिनिस्टर इन वेटिंग है, लेकिन भारत के जो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने कोई अफसोस का इजहार नहीं किया इसमें।
खास किस्म के उनके कपड़े होते हैं और खास किस्म की उनका चाल होता है और पूरे सरीना होटल को पता होता है कि ये एजेंसियों के लोग वो बता रहे होते हैं।
Former prime minister Imran Khan ने एक मरतबा फिर लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया। इमरान ख़ान ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने ये अनाउंस किया है कि मंगल से, ट्यूसडे से वो एक मरतबा फिर लॉन्ग मार्च लेकर चल रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो लॉन्ग मार्च का वहीं से स्टार्ट करेंगे जहां पर उनको गोली लगी थी, वज़ीराबाद का वो मकाम, और इसको लेकर चलेंगे और तकरीबन नौ या दस दिन के अंदर लॉन्ग मार्च कहाँ पहुँचेगा? पिंडी। तो पिंडी पहुंचकर वो किस लोकेशन पर पहुंचेंगे, वहां पर क्या करने का उनका इरादा है, ये तो आहिस्ता आहिस्ता हमें पता चलता जाएगा जैसे जैसे लॉन्ग मार्च आगे बढ़ेगा। लेकिन सबसे बड़ी खबर यही है कि इमरान ख़ान ने आराम से बैठकर इंडोर गेम्स खेलने का फैसला नहीं किया, बल्कि वो अभी तक आउटडोर गेम्स ही खेलना चाहते हैं, क्योंकि वो ज़ख्मी तो हैं लेकिन उनके मुताबिक उनका हौसला बुलंद है।
इमरान ख़ान साहब खैरियत से हैं। खान साहब के आ, ये कहा जा रहा है कि जी उन, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कल आई है इमरान ख़ान की, जिसमें उन्होंने ये ये बात की है कि सबसे पहले जो बार बार हम भी आपको बता रहे थे और दूसरे लोग भी बात कर रहे थे कि खान साहब को एक फेस सेविंग की तलाश थी। जिस तरह से 2014 में इमरान ख़ान आ गए थे इस्लामाबाद अपना एक प्रोटेस्ट लेकर और उसके बाद आ तो गए थे, वापस कैसे जाएं, यानी कि खान साहब का जो प्रोटेस्ट था उसको खत्म करवाने के लिए कोई रास्ता नहीं मिल रहा था। और फिर लास्ट में ये हुआ था कि आप सब जानते ही हैं के पी एस स्कूल का हादसा हुआ था और तब जाके इमरान ख़ान साहब जो है उस अफसोसनाक वाक़े के बाद इमरान ख़ान साहब का जो प्रोटेस्ट था वो खत्म हुआ और खान साहब वहां से उठ सके 126 डेज के बाद। इस वक्त ये कहा जा रहा है कि इमरान ख़ान साहब जो अपनी एक लॉन्ग मार्च लेके निकले थे, उस लॉन्ग मार्च में ज़्यादा करंट नहीं था, ज़्यादा कुछ नहीं था। और ये भी कहा गया कि अपने जो उनके सीनियर लीडर्स हैं उनकी पार्टी के, उनके साथ भी खान साहब ने कोई बातचीत किए बगैर ही ये लॉन्ग मार्च लेके खान साहब निकल पड़े थे। तो अब वापस कैसे जाएं, इसके लिए फेस सेविंग की बात की जा रही थी कि फेस सेविंग क्या हो, लेकिन साथ साथ पी एम एल एन और एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से यही सुना जा रहा था कि फेस सेविंग नहीं दी जाएगी। अब खैर उसके बाद इमरान ख़ान साहब पे आप सब जानते हैं कि जिस तरह से अटैक हुआ, वो जिसने अटैक किया था वो भी पकड़ा गया और खान साहब अब खैरियत से हैं, लेकिन कल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ही इमरान ख़ान साहब ने कह दिया कि फिलहाल के लिए वो ये लॉन्ग मार्च को खत्म कर रहे हैं, कैंसिल कर रहे हैं। और उनका ये भी कहना था कि जब मेरी तबीयत ठीक हो जाएगी तो मैं दोबारा कॉल करूंगा, दोबारा सबको बुलाऊंगा। अब इसको अगर कोई लोग ये समझ रहे हैं कि खान साहब को फेस सेविंग मिल गई है और खान साहब यही कुछ चाह रहे थे और खान साहब जो है अब अपना लॉन्ग मार्च जो था वो इस्लामाबाद तक नहीं लाना चाह रहे थे, तो मेरा ख्याल है वो लोग ठीक ही समझ रहे थे। लेकिन बहुत से लोग ऐसा नहीं भी समझते, बहुत से लोग, कई लोग नाराज भी हैं, बहुत लोगों ने मुझे लिखा भी कि जी इमरान ख़ान साहब के कंटेनर पे फायरिंग हो गई और आप जो है वो भेजा फ्राई में आपने भेजा फ्राई कर दिया, मतलब ये कोई बात हुई कि आप हंस रही थी, आप ऐसे बता रही थी। नहीं।
मतलब मुझे रोना भी आ रहा था, लेकिन ये कि मैं हँस के काम चला रही थी, मगर फिर भी अ, हर एक की अपनी चॉइस होती है जी, कौन किस खबर को किस तरह से लेता है। मुझे बहुत अफ़सोस है कि वहाँ पे कई लोगों की जानें गई और ऐसा नहीं होना चाहिए था, लेकिन हँसी इसलिए आ रही थी कि जिस किस्म की अ, रीज़न्स बताए जा रहे थे पीटीआई की तरफ से, जिस तरह की बातें की जा रही थी, जिस तरह की स्टेटमेंट्स आ रही थी, उन पर ज़रूर हँसना बनता था। ख़ैर अब।
कतर, कुवैत, सऊदी अरब, हर जगह से हमें जो है वो कॉलें आ रही हैं, यूएई से कॉलें आई हैं, अमेरिका ने हमसे सिंपैथी का इजहार किया है। वो तो समझ रहे हैं कि हम तो जो है ना प्राइम मिनिस्टर इन वेटिंग है, लेकिन भारत के जो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने कोई अफसोस का इजहार नहीं किया इसमें। तो आप क्या देख रहे हैं कि एक तरफ घर में जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई, कई लोग तो ये कह रहे हैं कि इमरान खान को ये फेस सेविंग मिली है, ये जो ये जो वाक़या हुआ है, क्योंकि लोग इकट्ठे नहीं हो रहे थे और वो इस्लामाबाद पहुँचना बड़ा मुश्किल था। तो आप क्या समझते हैं कि क्या ये फेस सेविंग है? एक बात। दूसरा, वो समझ रहे हैं कि जनाब हमें तो इंटरनेशनली पूरी दुनिया से कॉलें आ रही हैं, तो इमरान खान एक ग्लोबल स्टेचर का लीडर है, और तीसरा मोदी साहब ने पूछा ही नहीं, हालांकि मोदी साहब हमारे हमसाए में।
देखिए, मोदी साहब का पूछना बनता ही नहीं था, इज़ नॉट रेलिवेंट। वो तो प्राइम मिनिस्टर टू प्राइम मिनिस्टर होना था। इमरान खान साहब अपने आप को समझते हैं कि ही इज इमाम खुमैनी, तो उनकी अपनी फिक्शनल स्टोरी है। आज मैं अपने आप को अभी जो बाइडन समझना शुरू कर दूं तो क्या फर्क पड़ता है? अगर मैं कह दूं जी हम इंटरनेशनल लीडर, तो क्या कोई डजंट मैटर। मसला तो ये है कि जब आप पावर में थे तो आप कितने बड़े इंटरनेशनल लीडर थे। अमेरिका आपसे नाराज था, चाइना आपसे नाराज था, आपसे कौन सा मुल्क राजी था उस वक्त? एमबीएस आपसे नाराज था, तुर्की आपसे नाराज था उस वक्त। कार आपको जो बाइडन की आपको नहीं आती थी, पच्चीस हजार डॉलर महीने की आपको फर्म हायर करनी पड़ गई है। चाइना आप खाम खा चले गए थे ओलंपिक में, आपको बुलाया भी नहीं गया था। आपके वजीर जो थे वो उनसे वो नाराज थे, वीजे नहीं देते थे। सी पैक आपने बंद कर दिया था, भारत के साथ आपकी दुश्मनी थी। आप जब पावर में थे तो देखें ना आप कितने बड़े एक्सपर्ट थे आप फॉरेन पॉलिसी पे, आपकी फॉरेन पॉलिसी क्या थी उस वक्त। आज आपको क्यों कॉलें आ रही? मुझे ये किसी न्यूज़पेपर में दुनिया के नहीं आया कि आपको खलीजी ममालिक से कॉलें आई या वो इतने कंसर्न है कि ये हमारा इक्कीसवीं सदी के पैगंबर को क्या हो गया। किसी ने कोई, मैं तो कोई खबर नहीं पढ़ रहा हूँ चीमा साहब, मैं तो दिन में आठ अखबारें पढ़ता हूँ, आठ आउटलेट्स पे जाता हूँ to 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 learn things matter fact. मुझे तो कोई नजर नहीं आ रहा कि यहाँ पे क्या हो रहा है। हाँ, ये इतना जरूर आया है कि वहाँ एक दो अखबारों में आया है कि वहां शूटिंग हुई है, उसमें उन्होंने ये तो नहीं कहा कि जी देखें पूरी दुनिया का मुस्तकबिल जो है वो खराब हो गया। This is wrong matter fact. ये खान साहब को गलतफहमी है। और जिस तरह हम पहले बात कर रहे थे, और मैं कहना खलीजी ममालिकों की कॉलें आई होगी, एफ आई आर तो गुजरात कटा लो अगर एडे बड़े लीडर होते।